अलो दूस्तों स्वागत आप लोगों का हमारे चैनल में दूसरे सुड़े में मैं आप लोगों को रिवीव देने वाला हूं टर्बीना फॉरस एन फ क्रीम के बारे में तो सबसे पहले तो हम बात करेंगे इसके कंपोजीशन के बारे में तो यहां पर आपको जो इसके तैनल के अरे तरग यह कोश्यमार प्रीका ऐसेके अर्टभी वätत alltid खाय तो यह आंप लोगों को बता दूं कि तो तो ओचा समबंदे सभी तरह के सभी प्रकार के रोगों में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है जए पनलın इसकीन इंफेक्शन की वज़े से कोई रोग लग गया हो या बैक्टेरियल इसकीन इंफेक्शन की वज़े से कोई समस्य आ रही हो तो कहीं पर भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं दात, खाज, खुजली, फोड़े, फुनसी इन सभी में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है आपको बता दू कि यह करीम Mankind Company दोरा बनाई गई है और यह जो है 15 गिराम का पैक है और यहां पर composition भी दिये गए हैं आप चाहे तो इसको पढ़ सकते हैं यह सारे composition आपको यहां पर दीख रहे होंगे इस अभी कुछ यहां पर warning वगएर दी गई है तो अगर अब हम इसके rate की बात करें तो यहां पर आप देख सकते हैं कि जिसका MRP यह उन्चाद रुपए आपको इसी के आस पास में मिल जाएगी मार्केट में तो यह काफी useful है बहुत जो है फायदे मंद अगर आप इसका इसका इस्तेमाल करते हैं किसी भी तरह के तवचा रोग के लिए तो यह बहुत तेज असर करती है आप चाहे तो इसका इसका कर सकते हैं अगर आपको कोई भी समस्य आ रही इस तरह कि दाथ का खुझली फोड़े खुंसी बहुत से जो है तोचा रोगों में इसका इस्तेमाल किया जाता है बहुत अची क्रीम है वैसे इसका इस्तेमाल जो है एकजीमा, कॉंटेक्ट डर्माटाइटीज, सिबोरिक डर्माटाइटीज, सोराइसिस इन ही में इसका इस्तेमाल जादा होता है और फंगल इसकीन इंफेक्शन में भी इसका इस्तेमाल का होता है जैसे रिंग वाम यानि कि दाद जो कि जो की जा आप कर सकते हैं बहुत सारी स्कीन से जूड़ी समस्याओं में क्योंकि आप आपको जो है तीन तीन composition मिलते हैं वह भी हाई लेविल के तो आप इसका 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 कर सकते हैं दात-खात-खुली खोड़े-खुंसी इसके side effect में sensation burning, itching, peeling यहीं सब्सक्राइब करते हैं तो आपको जो side effect जहड़ने पाड़ते हुआ है तो बस इस वीडियो कंदर इतना यह उमीद करते हूं कि आपको यूडियो पसंद है और आपको यूडियो पसंद है तुसको लाइक कर देजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर कर दो सब्केट कर दो Oh